हेलो बयालीस, अभिवादन आपका Xzimer के इस नए वीडियो एपिसोड में। आसानी से दाढ़ी बनाने के लिए saving cream का इस्तेमाल तो हम सभी करते हैं, पर क्या आप जानते हैं कि ये सेविंग क्रीम्स आपको कई तरह की बीमारियां भी दे सकती हैं। दरअसल सेविंग क्रीम्स को बनाने के लिए खतरनाक इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया जाता है। ये इंग्रेडिएंट्स त्वचा से आसानी से एब्जॉर्ब होकर हमारे ब्लड स्ट्रीम तक पहुंच जाते हैं। तो सेव करने के लिए कौन सी क्रीम का करें इस्तेमाल, यही है आज के इस वीडियो का विषय, जिसमें आज आप जानेंगे बाजार में मिलने वाली बीस saving cream ब्रांड्स में कौन सा ब्रांड है आपके लिए सबसे अच्छा। ये और इसके अलावा और भी बहुत कुछ है इस वीडियो में आज आपकी जानकारी के लिए। और आज का यह वीडियो समर्पित है कुणाल कौशिक, हरिनगर कॉलोनी, पलवल, हरियाणा को। और आइए अब बात करते हैं आज के विषय के बारे में। आजकल बाजार में मिलने वाली क्रीम्स तरह तरह की हाइप क्रिएट करती हैं। कुछ ब्रांड कहते हैं कि उनकी क्रीम में एलोवेरा, कुछ कहते हैं उनकी क्रीम में jojoba, tea tree oil, olive oil, vitamin E या कोकोनट ऑयल मिला हुआ है, पर वे इन हर्ब्स और ऑयल के नाम पर कई सारे खतरनाक इंग्रेडिएंट्स मिलाते हैं और उसके बारे में कोई बात नहीं करते। saving cream का हमारी त्वचा पर पड़ने वाले दुष्प्रभाव के आधार पर हमने इनको अच्छे से खराब के क्रम में दो कैटेगरी में बांटा है। और आइए अब बात करते हैं कैटेगरी टू की। इस कैटेगरी में हमने रखा है Bombay Shaving Company shaving cream, Gillette classic sensitive skin pre shave foam को, Gillette series moisturising shave gel और जिलेट के कई सारे अन्य ब्रांड्स के नाम पर क्रीम्स आती हैं, उन सभी को, Dettol leather shaving cream, Old Spice shave cream, Axe denim leather shaving cream, Nivea for men sensitive shaving gel, Park Avenue cool blue leather shaving cream, V Met shaving cream, Uncle Tony shaving foam, Let's Shave shave foam, Vijohn shaving foam, Patanjali shaving cream और वीको टर्मरिक saving cream को। इन सभी ब्रांड्स को बनाने के लिए कई सारे खतरनाक केमिकल्स का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे सल्फेट। यह एक खतरनाक केमिकल कंपाउंड है और आमतौर पर यह इंग्रेडिएंट लिस्ट में सोडियम लॉरियल सल्फेट यानी एस एल एस के नाम से पाया जाता है और यह त्वचा के लिए बहुत ही खतरनाक है। यह एक फोमिंग एजेंट है जो झाग बनाने में काम आता है। तो आप भी अपनी saving cream की इंग्रेडिएंट लिस्ट देखिए और पता कीजिए कि क्या उसमें एस एल एस है या नहीं। इसके बाद नाम आता है पैराबेंस का। पैराबेंस से allergy, skin irritation, contact dermatitis, serious skin inflammation जैसे रैशेज, ब्लिस्टर और बर्निंग तक हो सकते हैं। अध्ययन बताते हैं कि पैराबेन कैंसर तक करने में सक्षम होता है। इसके बाद अगला इंग्रेडिएंट है प्रोपाइलीन ग्लाइकॉल। यह एक मॉइस्चराइजर है और एंटी फ्रीजिंग की तरह काम करता है। यह कई प्रकार के त्वचा रोगों के साथ डिप्रेशन तक करने की क्षमता रखता है। इसलिए saving cream खरीदते समय इस बात का ख्याल जरूर रखें कि saving cream की इंग्रेडिएंट लिस्ट में प्रोपाइलीन ग्लाइकॉल ना हो।
इसके बाद नाम आता है ट्राइएथेनॉल एमीन यानी टी ई ए का। यह इमल्सीफायर की तरह काम करता है और saving cream में तेल और पानी को अलग होने से रोकता है। यह इतना खतरनाक है कि कई अध्ययनों में यह पाया गया है कि टी ई ए कैंसर तक कर सकता है। इसके अलावा टी ई ए कई तरह के हार्मोनल प्रॉब्लम्स के लिए भी जिम्मेदार है। तो अगर आप थायराइड या डायबिटीज के मरीज हैं तो आपको अपनी saving cream की इंग्रेडिएंट लिस्ट पर दोबारा नजर दौड़ानी चाहिए। इसके बाद सबसे खतरनाक इंग्रेडिएंट है परफ्यूम या फ्रेग्रेंसेस। हम कोई भी सौंदर्य प्रसाधन खरीदते समय सबसे पहले उसकी सुगंध पर ध्यान देते हैं और आमतौर पर यह सुगंध कई तरह के केमिकल्स से मिलने से बनती है। यह आर्टिफिशियल परफ्यूम त्वचा के लिए सबसे ज्यादा हानिकारक होते हैं। इनको बनाने के लिए लगभग दो सौ तरह के केमिकल्स का इस्तेमाल होता है और इन आर्टिफिशियल परफ्यूम्स को बनाने के लिए किन केमिकल का इस्तेमाल किया जाता है यह कोई भी कंपनी डिस्क्लोज नहीं करती। ये आर्टिफिशियल केमिकल इतने खतरनाक होते हैं कि ये cancer, thyroid, P C O D, diabetes और हृदय रोग जैसी बीमारियां हमें दे सकते हैं। दरअसल आर्टिफिशियल फ्रेग्रेंसेस काफी सस्ते में बनते हैं, इसलिए इनका धड़ल्ले से इस्तेमाल किया जाता है। बड़ी कंपनियां जैसे जिलेट भी इनका इस्तेमाल धड़ल्ले से करती हैं और भारत में इंग्रेडिएंट लिस्ट डिस्क्लोज करना कानूनी रूप से जरूरी नहीं है, इसलिए कंपनियां फ्रेग्रेंसेस को बनाने में इस्तेमाल होने वाले केमिकल्स और प्रोडक्ट्स की इंग्रेडिएंट लिस्ट भी छिपा लेती हैं। तो क्रीम खरीदते समय आप इस बात का जरूर ख्याल रखिए कि आपकी saving cream में आर्टिफिशियल परफ्यूम ना हो। इसके बाद नाम आता है फोम का। आसान सेविंग के लिए फोम एक नॉर्मल सी बात है, पर क्या आप जानते हैं कि यह फोम दरअसल केमिकल बाय प्रोडक्ट या सर्फेक्टेंट होते हैं। ये केमिकल बाय प्रोडक्ट्स त्वचा के नेचुरल पी एच को भी बिगाड़ते हैं। इसके अलावा फोम को बनाने के लिए जिस केन का इस्तेमाल किया जाता है उसमें मिला होता है प्रोपाइलीन ग्लाइकॉल। यह त्वचा पर कई प्रकार के हानिकारक प्रभाव छोड़ता है, साथ ही यह डिप्रेशन के लिए भी जिम्मेदार है। इसलिए मेरी आपको यही सलाह है कि आप केन वाले फोमिंग saving cream का इस्तेमाल ना करें तो अच्छा है। इसकी जगह आपको ट्यूब वाली saving cream का इस्तेमाल करना चाहिए। हालांकि ट्यूब वाली सेविंग क्रीम्स में भी कई सारे खतरनाक इंग्रेडिएंट मिले होते हैं। और कैटेगरी टू में सबसे अंत में हम बात करना चाहेंगे पतंजलि और वीको की सेविंग क्रीम्स के बारे में। इनको बनाने के लिए किन इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया गया है यह पैक पर पूरी तरह साफ नहीं है, इसलिए हमने इनको कैटेगरी टू का हिस्सा बनाया है। वीको की saving cream में कंपनी ने इंग्रेडिएंट लिस्ट पर सिर्फ टर्मरिक ही लिखकर छोड़ दिया है, बाकी इंग्रेडिएंट्स के बारे में कंपनी ने कोई जानकारी पैक पर उपलब्ध नहीं कराई है। और आइए अब बात करते हैं कैटेगरी वन की। इस कैटेगरी में हमने रखा है बायोटेक पल्मेरा saving cream को। इसके अलावा S O S natural shaving bar, Watermint shave gel for men, Forest Essential sandalwood and orange peel shaving cream और कामा आयुर्वेद saving foam को। इन सेविंग क्रीम्स और saving foam को बनाने के लिए किसी भी प्रकार के टॉक्सिक केमिकल्स, आर्टिफिशियल कलर और फ्रेग्रेंसेस का इस्तेमाल नहीं किया है। इन सेविंग क्रीम्स का इस्तेमाल आप निश्चिंत होकर कर सकते हैं। इन सेविंग क्रीम्स के बारे में ज्यादा जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं, लिंक हमने वहां पर दे रखा है। और वीडियो के अंत में डिस्क्लेमर यह है कि मैं कैटेगरी टू की किसी भी saving cream का इस्तेमाल नहीं करता और मैं किसी संस्था, व्यक्ति या ब्रांड से जुड़ा हुआ नहीं हूं। और इस वीडियो को बनाने के लिए मैंने पैक पर लिखी इंग्रेडिएंट लिस्ट का ही अध्ययन किया है। और आप भी मुझे कमेंट करके यह जरूर बताइएगा कि आप कौन सी saving cream का इस्तेमाल करते हैं और क्या इस वीडियो को देखने के बाद आप अपनी saving cream बदलना चाहेंगे। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो किसी से शेयर भी जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका अनंत धन्यवाद। नमस्कार।